Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. इस वीडियो के थ्रू मुझे आपको थर्टी थर्ड और थर्टी फोर्थ जो convocation प्रोग्राम था उसका जो लिंक है, जिसके थ्रू आपको क्या मिलता है वहाँ IGNOU से डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, जो भी आपने जिस भी कोर्स में आपने एनरोल किया था IGNOU में, तो लिंक दोबारा से एक्टिवेट किया गया है। और जो थर्टी थर्ड convocation में जो बच्चे एलिजिबल थे, थर्टी फोर्थ convocation के लिए जो बच्चे एलिजिबल हैं, जो अप्लाई कर सकते हैं इसमें कि भाई जो जिनका कंप्लीट हो गया है, आपने बैचलर डिग्री करी है, मास्टर डिग्री या कोई भी सर्टिफिकेट प्रोग्राम करा IGNOU से, तो आप उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने पहले अप्लाई नहीं किया था। तो देखिए ये होम पेज पे IGNOU के लिंक दे रखा है, apply for receiving award degree diploma certificate thirty fourth and thirty third convocation. तो आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको ये दिखेगा पेज। अब देखो यहाँ पे आपको क्या है, थर्टी थर्ड और thirty fourth convocation, thirty third convocation आपका हुआ था फैब ट्वेंटी ट्वेंटी में, जिसमें कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिनका जो कोर्स था, जो भी इसमें आपने एनरोल किया था, वो दिसंबर 2018 और जून 2019 में कंप्लीट हो गया था, ठीक है। और थर्टी फोर्थ में कौन से वाले बच्चे एलिजिबल हैं, जो जिनका, अ, को जो कोर्स है वो दिसंबर 2019 और जून 2020 में उनका जो कोर्स था वो कंप्लीट हो गया IGNOU से, ठीक है। कि आपके सारे सब्जेक्ट हैं वो क्लियर है, असाइनमेंट के मार्क्स भी अपडेटेड है, मतलब पूरी डिग्री आपकी कंप्लीट हो गई है IGNOU से, ठीक है। क्लियर हुआ। डिप्लोमा डिग्री जो भी है वो आपको मिल जाएगी। अगर कुछ स्टूडेंट क्या हैं जो जिनकी अभी इशू हो गई थी लेकिन उनको नहीं मिली है, ठीक है, उन्होंने अप्लाई कर दिया, नहीं मिली उन्हें, तो वो जाके अपने रीजनल सेंटर या हेडक्वार्टर जाके ले सकते हैं अपनी डिग्री या डिप्लोमा जो भी है उनका, ठीक है, कि उन्होंने अप्लाई कर दिया था लेकिन उनके अभी तक नहीं मिला है। लेकिन जो थर्टी फोर्थ convocation में जिन्होंने अप्लाई करा था अभी उनको दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें चेंजेस किए गए हैं। चेंजेस क्या किए गए हैं कि ये देखिए इसमें लिखा हुआ है कि आपको जब हमने अभी अप्लाई करा था, ठीक है, डिग्री के लिए, तो IGNOU आईडी कार्ड अपलोड करा था सिर्फ, लेकिन अब जो दे गया इसमें जो, अ, दूसरा ऑप्शन दिया है कि आपको ग्रेड कार्ड और प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी यहाँ अपलोड करना है, ठीक है। थर्टी थर्ड में जिन्होंने अप्लाई नहीं किया था वो कर सकते हैं, लेकिन थर्टी फोर्थ में अभी रिसेंट ही, अभी एक महीना पहले ही लिंक एक्टिवेट किया था, तो वो फिर लिंक हटा दिया गया था होम पेज पे से, तो अब दोबारा से लिंक एक्टिवेट हुआ है, तो इसमें आपको अब दोबारा से अप्लाई करना पड़ेगा। फ़ीस आपको नहीं देनी है उसमें, जब आप अप्लाई करेंगे, आप जब अपलोड कर देंगे तो उसके अपने आप ही नीचे लिखा आ जाएगा कि भाई आपने ये आपकी ट्रांजैक्शन आईडी है, वहाँ लिखी हुई आ जाएगी। क्लियर। सिर्फ आपको अपना आईडी कार्ड और ग्रेड कार्ड, प्रोविजनल सर्टिफिकेट दोबारा अपलोड करना है कि नहीं थर्टी फोर्थ convocation वाले जिन्होंने अप्लाई कर दिया था, ठीक है, और जिन्होंने नहीं करा था तो वो अप्लाई करेंगे। छः सौ रुपये आपकी फ़ीस है, ठीक है। इसमें देखो फ़ीस का डिस्क्रिप्शन दे रखा है, फ़ीस का क्या लिखा हुआ है? Six hundred per certificate may be paid online if not paid earlier for the master degree. ठीक है, अगर आपने पहले पे नहीं करा था तो आपको छः सौ रुपये देने हैं। दो सौ किसके लिए हैं? पीजी सर्टिफिकेट प्रोग्राम के लिए जो थर्टी फोर्थ convocation में थे। No fee for PG certificate program student who have completed their certificate in thirty third convocation. तो जिनका पीजी सर्टिफिकेट कोई भी सर्टिफिकेट प्रोग्राम था थर्टी थर्ड convocation वाले बच्चों को, उनको फ़ीस नहीं देनी है। आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, डेबिट क्रेडिट कार्ड किसी भी है, नेट बैंकिंग के थ्रू। तो जो भी एक्नॉलेजमेंट स्लिप है उसको आप डाउनलोड कर लेना, जैसे ही आपका आ जाएगा उसमें, ठीक है। अब देखो बाकी डिटेल आप लोग पढ़ लेना, इसमें क्वेरी के लिए भी दे रखा है, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब ये डिक्लेरेशन पे क्लिक, यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ आएगा I agreed and proceed, फिर दोबारा से आपको स्क्रॉल करना है। अब आपको डिग्री डिप्लोमा है आपका या फिर सर्टिफिकेट प्रोग्राम है, तो डिग्री डिप्लोमा पे क्लिक करेंगे हम, ठीक है, जो भी है। यहाँ आपको अपना एनरोलमेंट नंबर, पासवर्ड और जो सिक्योरिटी कोड दे रखा है ये करना है। लॉगिन करोगे तो आपकी डिटेल आ जाएगी, ठीक है, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं, ठीक है। और अगर आप न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन है तो ये येलो बटन आपको दिख रहा है जिस पर न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन लिखा है, उस पर क्लिक करके आप अपने आप को रजिस्टर कर लेना, ठीक है। अब पेज कैसा दिखेगा वो मैं आपको बता, पेज आपको इस तरीके का दिखेगा। ऊपर की तरफ जो है वो डिटेल होंगी आपकी, मैंने सिर्फ इस थोड़ा सा ही पेज आपको दिखाया है। ऊपर की तरफ डिटेल होंगी सारी आपकी, आपका कौन सा प्रोग्राम है, ठीक है, आपका सब चीज़ वहाँ डिटेल होगी। अब यहाँ आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि आपको बाय पोस्ट मंगानी है अपनी डिग्री, आप खुद कलेक्ट करने जाओगे अपने रीजनल सेंटर पे, ठीक है। तो बाय पोस्ट मंगाना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपके एड्रेस में कोई चेंज है तो आप यस करके अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका IGNOU आईडी कार्ड मांगा गया, वो अपलोड कर देना है और प्रोविजनल सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है, ठीक है। डॉक्यूमेंट का साइज़ जो हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए, ये आप चेंज करके, ठीक है, ये आप अपलोड कर लेना। और जिनका ऑलरेडी पे होगा तो नीचे ट्रांजैक्शन लिखी आ जाएगी कि आपने पहले से ही पेमेंट इसकी कर रखी है। तो इस वीडियो में अब मैंने आपको पूरी डिटेल दे दी है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके या मेल करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.